Books That Speak में आप सभी का स्वागत है आरजू को समुद्रतर बहुत पसंद है उसे साफ सुथरा बनाने का उसने पक्का इरादा किया है पर ये काम तो बहुत मुश्किल है चलिए, जानते है कैसे अपने दोस्तों और गणित की मदद से उसने इस समस्या को हल किया कहानी का शीर्शक है समुद्रतर का सफाई अभियान Original Story The Big Beach Cleanup by Pratham Books कहानी लिखी है चंदिनी चाबरा चितरांकन आशा सूजन एलेक्स हिंदी में अनुवात पूजा बहानवाल कहानी सुना रही है असावरी दोशी आरजू को दुनिया के किसी भी स्थान से अधिक समुद्रतर पसंथा वहाँ वो अपने पसंदीदा जीवों को देख सकती थी अपना मन पसंद खेल खेल सकती थी और अपना पसंदीदा पेय यानि की नारियल पानी भी पी सकती थी वो अपने सबसे अच्छे दोस्त उम्मीद के साथ जितनी भार भी जा पाती समुद्रतर पर जाया करती थी एक दोपहर उन्होंने ताता को अपनी नारियल की दुकान सजाते हुए पाया ताता ये कौन सा समुद्रतर है? एक तस्वीर की और इशारा करते हुए आरजु ने पूछा ये तो बहुत साफ और सुन्दर है उम्मीद ने कहा ताता ने उन्हें बताया कि किस तरह वो इसी समुद्रतर पर बड़े हुए थे वो नंगे पाव खेलते थे और काच या कचरे की चिंता किये बिना रेत पर जपकी लेते थे स्वर्क था वो पर मुझे ये सोचकर बहुत दुख होता है कि आप लोग कभी भी इसे उस प्रकार नहीं देख पाओगे अगले दिन स्कूल में आरजु ने अपनी पूरी कक्षा को ताता की पुरानी तस्वीरों और कहानियों के बारे में बताया उसने बताया कि कभी समुद्र तट कितना सुन्दर हुआ करता था हमें कुछ करना चाहिए मेरे पास एक उपाय है सभी लोग मदद करना चाहते थे आरजु ने उने अपना बनाया हुआ नक्षा दिखाया उसने पूरे समुद्र तट का नक्षा खीचा था और उसे चार बराबर भागों में बाड़ दिया था योजना थी सभी लोगों को चार बराबर समुहों में विभाजित करना चुकि कक्षा में सोला बच्चे थे इसका मतलब था कि प्रत्यक समुह में चार बच्चे होंगे प्रत्यक समुह समुद्र तटके एक चौथाई हिस्से से कच्रे को इकठा करके अलग करेगा आर्जू शायद प्रत्यक समुह को भी दो समान भागों में विभाजित किया जा सकता है आधा हिस्सा कच्रे को इकठा कर सकता है और आधा हिस्सा उसे अलग कर सकता है दिया ने कहा, ये तो बहुत बढ़िया सुजाव है, आरजु ने जवाब दिया, चार का आधा दो होता है, इसलिए हम में से दो कच्रे को इकठा करेंगे और दो अलग करेंगे, बाह, मैंने कभी नहीं सोचा था कि हम गणीत की कक्षा में सिखाई जाने वाली चीजों को वास खाई जा रही है, आरजु ने खिलखिलाते हुए कहा, शनिवार को जिस दिन ताता की चुट्टी थी, सभी बच्चे समुद्र तट पर इकठा हुए, उन्होंने सामग्रियों को चार समान भागों में बाटा, अभी सामान क्या-क्या मिल सकता है, नुकिली और गंदी चीज उठाने के लिए रोटी वाला चिम्टा, कुल मातरा आठ, प्रतिक समुह के लिए एक चौथाई, मतलब दो-दो, उसके बाद कच्रा इकठा करने के लिए बोरिया, कुल मातरा सोला, प्रतिक समुह के लिए एक चौथाई, यानि की चार-चार बोरिया, थैलों को नामांकित करने के लिए कागज 16 कुल मात्रा प्रत्यक समुह के लिए 1 चौथाई याने के 4-4 कागज और नाम पत्र लिखने के लिए कलम ये तो कुल मात्रा 4 में ही जरूरत थी तो प्रत्यक समुह के लिए 1 चौथाई याने के 1-1 कलम पहले घंटे में सब लोगों ने मिलके कच्रा जमा किया और दो लोगों ने कच्रा विभाजित किया दूसरा घंटा उसके बाद तीसरा घंटा चौथा घंटा सूर्यास्त के समय अबू वादे के अनुसार कच्रे वाले ट्रक के साथ आए उन्होंने ट्रक में भरने से पहले सभी बोरियों का वजन किया बच्चों ने 120 किलो कच्रा इकठा किया था 30 किलो काच और कागज है जिसको पुनचकरित यानि की रीसाइकल किया जा सकता है उन्होंने कहा 120 किलो में से 30 किलो ये तो एक चौथाई है आरजू बोली अब बच्चता है 90 किलो जिसका अर्थ है कच्रे का 3-4 हिस्सा प्लास्टिक है उम्मीद ने कहा हाँ अबुने हामी भरी हम इसे ले जाएंगे और फिर से अलग करके देखेंगे कि किन चीजों का पुनचकरण या पुनउपयो किया जा सकता है याने के रिसाइकल या रियूज किया जा सकता है बाकी लैंडफिल में जाएगा रविवार की सुभा सभी लोग जल्दी आ गए और ताता का इंतिजार करने लगे सप्राइज इतना साफ सुत्रा समुद्र तड देखके ताता की आखे भराई इस बार खुशी से मुझे नहीं लगता था कि ये संभव है उन्होंने कहा आरजु ने एक बड़ी सी मुस्कुराहट बिखेरी सब कुछ संभव है ताता बस थोड़ी सी महनत का काम था और थोड़ा गणीत उम्मीद खिलखिलाते हुए बोला कैसी लगी ये अनोखी कहानी तो और ऐसी बहुत सारी कहानिया सुनने के लिए Books That Speak पर जरूर आईएगा हमारा चैनल YouTube और अलग-अलग पॉड़कास्टिंग चैनल्स पे अवेलिबल है तो मिलते हैं अगली कहानी में तब तक के लिए बाई बाई शुक्रिया